ऑर्गेनिक कार्बन कंटेंट किसी खेत की मिट्टी को उपजाऊ बनाने में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जिस खेत में इसकी पर्याप्त मात्रा होती है, उस खेती की पैदावार और उत्पाद की गुणवत्ता दोनों ही अच्छी होती है। प्राकृतिक तरीके से खेत में एक फीसदी ऑर्गेनिक कार्बन कंटेंट बढ़ाने में सौ साल से अधिक का समय लगता है। किसानों के खेत में फसल और सब्जियों की पैदावार और गुणवत्ता इस बात पर निर्भर करती है कि जिस खेत में किसान खेती कर रहा है, उस खेत में ऑर्गेनिक कार्बन की मात्रा कितनी अधिक है। सामान्य रूप से जिस खेती की मिट्टी में ऑर्गेनिक कंटेंट अधिक रहेगा, उस खेत में पैदावार अच्छी होगी और उपज की गुणवत्ता भी अच्छी होगी। साथ ही उत्पाद में पोषक तत्व भी भरपूर मात्रा में रहेंगे। आमतौर पर खेती के लिए खेतों में रासायनिक खाद और कीटनाशक का इस्तेमाल करने पर मिट्टी में जैविक कार्बन कंटेंट घट जाता है। इसके कारण वहाँ की पैदावार की कमी आ जाती है। कृषि वैज्ञानिक मानते हैं कि एक खेत में प्राकृतिक तरीके से जैविक कार्बन कंटेंट को एक प्रतिशत बढ़ाने में सौ साल से अधिक का समय लगता है, जबकि जिस खेत की मिट्टी में ऑर्गेनिक कार्बन कंटेंट दशमलव पाँच प्रतिशत से कम होती है, वैसे वैसे मिट्टी बंजर होती जाती है। पर देश की प्रगतिशील किसानों ने एक ऐसी तकनीक की खोज की है, जिसे वैज्ञानिक भी मान्यता दे रहे हैं, जिससे तीन साल के अंदर एक खेत की मिट्टी में ऑर्गेनिक कार्बन कंटेंट को एक फीसदी से अधिक किया जा रहा है। यह ऐसी तकनीक है जिसमें केमिकल का प्रयोग नहीं होता, जबकि गोबर, गोमूत्र, गुड़ और सूखे पत्तों के जरिए इसे बनाया जाता है। जैविक और प्राकृतिक खेती के लिए यह काफ़ी फायदेमंद साबित होता है। खेतों में ऑर्गेनिक कार्बन को बढ़ाने के लिए अमृत मिट्टी का उपयोग किया जाता है। अमृत मिट्टी बनाना बेहद आसान है। इसके लिए पहले अमृत जल बनाना पड़ता है। बिरसा कृषि विद्यालय के बिजनेस एंड प्लानिंग डिपार्टमेंट के सीईओ बताते हैं कि अमृत जल बनाने के लिए एक किलो गोबर, एक लीटर गोमूत्र, पचास ग्राम गुड़, दस लीटर पानी को अच्छे से घोल मिलाकर तीन दिन तक रख देते हैं। तीन दिन में यह तैयार हो जाता है। बीच बीच में चलाते रहना चाहिए। फिर इसे सौ लीटर पानी में मिलाकर घोल दें। सीधे खेत में छिड़काव करके इस्तेमाल कर सकते हैं।
अमृत मिट्टी बनाने में थोड़ी मेहनत और समय लगता है। इसमें तीन स्टेज होती हैं, पहले एक महीने का, दूसरा दो महीने का और तीसरा एक महीने का होता है। अमृत मिट्टी बनाने के लिए सूखे पत्ते जमा करके अमृत जल में डालकर 24 घंटे के लिए डुबो कर छोड़ देते हैं। फिर 24 घंटे बाद इन पत्तों को खेत की मिट्टी लेकर तीन क्रॉस टेन फीट का बेड बनाते हैं। इसकी ऊंचाई सवा फीट की होती है। इसमें एक चौथाई खेत की मिट्टी का इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद पहले महीने में सप्ताह में चार बेड को पलटते रहें। पहला और चौथा महीने में यह प्रक्रिया होती है। दूसरे महीने में दलहन, तिलहन, औषधीय पौधे, अनाज, लटार, लता वाली सब्जियों के बीज और बड़े पेड़ के बीज को ले लेते हैं। एक पेड़ के लिए सब बीज मिलाकर 300 ग्राम लिया जाता है। फिर उसे अमृत जल में मिलाकर बेड में छिड़काव कर देते हैं। इसके बाद जो पौधे निकलेंगे उसे 21 दिन बाद तीन चौथाई हिस्से को काट कर पत्ते को वहीं गिरा दें। इस प्रक्रिया हर 21 दिन में तीन बार दोहराएँ। फिर चौथे महीने में बेड को पलट दें। इस प्रक्रिया से अमृत मिट्टी बनाई जाती है। मिट्टी की गुणवत्ता एनपीके के माध्यम से मापी जाती है, जबकि इसे मापने का मापदंड माइक्रोबियल डेंसिटी और डाइवर्सिटी होना चाहिए था, क्योंकि अगर हम यूरिया, डीएपी और फास्फोरस डालते हैं तो पौधे उससे अपनी ज़रूरत का ही न्यूट्रिएंट लेते हैं, बाकी ज़मीन में बेकार पड़ा रहता है, जिसके कारण मिट्टी अम्लीय होने लगती है। इससे मिट्टी में मौजूद माइक्रोब्स, जीवाणु जैसे राइबोजियम, एजेटोबैक्टर, ट्राइकोडर्मा नुकसान होता है। इस तरह से ज़मीन की उपजाऊ क्षमता धीरे धीरे कम हो जाती है और मिर्ची बंजर होने, ज़मीन बंजर हो जाती है। पर अमृत मिट्टी से मिट्टी की गुणवत्ता बनी रहती है और लंबे समय तक किसान खेती कर सकते हैं। किसान भाई इस बात का ध्यान रखें कि हमेशा खेत में पुआल सूखे पत्तों से मल्चिंग करें, इससे पानी की खपत घटेगी और सूक्ष्म जीवाणु बढ़ेंगे, साथ ही उन्हें पत्तियों के सड़ने पर भोजन भी मिलेगा।